झारखंड के जिला सिंहभूम में एक तहसील है घाटशिला। इस तहसील के उपनगर मऊ भंडार हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड की वजह से प्रसिद्ध है। मऊ भंडार में जहाँ कॉपर फैक्ट्री है, वहाँ पास में ही कॉपर कॉलोनी है, जो वर्कर्स के लिए बनाई गई है। इस कॉलोनी में थोड़ा हट के मऊ भंडार वर्क्स हॉस्पिटल है, जो स्थानीय लोगों के लिए बनाया गया है। सन 1979 में इस हॉस्पिटल में एक डॉक्टर तैनात था, प्रभाकरण। उसकी पत्नी डॉक्टर शांति भी उसी अस्पताल में तैनात थी। इस डॉक्टर दंपति को अस्पताल के प्रांगण में ही रहने के लिए बंगला मिला हुआ था। डॉक्टर प्रभाकरण सकल सूरत और व्यवहार से जितना असभ्य, बदमिजाज और क्रूर लगता था, उतना डॉक्टर शांति अपने नाम के अनुरूप उतनी ही शांत स्वभाव की थी। डॉक्टर प्रभाकरण और डॉक्टर शांति के दो बच्चे थे, एक बेटा एक बेटी। दोनों बच्चे मोसाबनी कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ रहे थे। डॉक्टर प्रभाकरण असभ्य और बदमिजाज ही नहीं बल्कि दिल फेंक भी था। अस्पताल की किसी डॉक्टर अथवा नर्स के साथ उसका चक्कर चलता रहता था। कई बार तो उसे कई बार तो उसकी प्रेम कहानियों का चर्चा अस्पताल से बाहर कॉलोनी तक भी पहुँच जाती थी। यही वजह थी कि डॉक्टर शांति को पति की इन गलत हरकतों की वजह से कॉलोनी के लोगों की चुभती नज़रों का सामना करना पड़ता था। कई बार तो क्लब वगैरह में मुंहफट अफसर भी कह देते थे, भाभी जी, डॉक्टर साहब को नकेल डाल कर रखिए, इतनी काबिल और खूबसूरत पत्नी के होते हुए भी पता नहीं किस किस नाले का पानी पीते रहते हैं। डॉक्टर शांति अपमान का घूंट पीने के अलावा कुछ नहीं कर पाती थी। अस्पताल के सभी लेडी डॉक्टर और नर्सें एक जैसी नहीं थीं। कई बार डॉक्टर प्रभाकरण को किसी लेडी डॉक्टर या नर्स के हाथों अपमानित भी होना पड़ता था। Chief medical officer doctor Purkayastha ने प्रभाकरण को कई बार समझाया भी था, लेकिन इस पर इसका उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा। कड़वे मीठे अनुभव के बीच जैसे तैसे जिंदगी गुजर रही थी। तभी डॉक्टर शांति के जीवन में एक तूफान बनकर आई हेमा। हेमा डॉक्टर प्रभाकरण के दूर के रिश्ते की बहन की बेटी थी और उसकी नियुक्ति बतौर nurse Tata main hospital Tata Nagar में हुई थी। पूर्व में हेमा डॉक्टर प्रभाकरण से शादी के सपने देखा करती थी। दोनों के रिश्ते की बात भी चली थी, लेकिन प्रभाकरण ने हेमा का रिश्ता ठुकरा कर डॉक्टर शांति से प्रेम विवाह कर लिया था। उस समय हेमा बहुत रोई थी। उसकी माँ और बहन ने भी खूब हंगामा किया था। मऊ भंडार हॉस्पिटल में प्रतिदिन दो तीन मरीजों को एंबुलेंस से 30-35 किलोमीटर दूर टाटा हॉस्पिटल टाटा नगर भेजा जाता था।
इसकी वजह यह थी कि मऊ भंडार हॉस्पिटल में पर्याप्त सुविधाएँ नहीं थीं। गंभीर मरीजों को टाटा हॉस्पिटल भेजना पड़ता था। हेमा डॉक्टर टाटानगर स्थित टाटा हॉस्पिटल के हॉस्टल में रहती थी। शनिवार को वह अस्पताल की एंबुलेंस से मऊ भंडार आ जाती थी और सोमवार सुबह एंबुलेंस से ही टाटानगर लौट जाती थी। मऊ भंडार में वह डॉक्टर प्रभाकरण के बंगले पर ही ठहरती थी। डॉक्टर प्रभाकरण रंग रंगीन मिजाज आदमी था। वह शांति की गैर मौजूदगी का लाभ उठाकर उसने हेमा से संबंध बना लिए थे। डॉक्टर शांति घर में नहीं होती थी तो प्रभाकरण और हेमा इसका जमकर फायदा उठाते थे। डॉक्टर शांति को अपने घर में हेमा की मौजूदगी अच्छी नहीं लगती थी। इसकी वजह से इसकी वजह यह नहीं कि उन्हें पति की फितरत अच्छी तरह मालूम थी, लेकिन वह चाह कर भी ससुरा वह चाह कर भी इसलिए कुछ नहीं इसलिए वह कुछ नहीं कर पाती थी क्योंकि हेमा उनके ससुराल पक्ष से थी। जिस दिन हेमा मऊ भंडार आई होती थी, उस दिन डॉक्टर प्रभाकरण नाइट ड्यूटी पर रहता था। काम सिखाने का बहाना लेकर वह हेमा को भी साथ रखता था। जब हेमा और प्रभाकरण की कहानियाँ सार्वजनिक सार्वजनिक होने लगी तो डॉक्टर शांति हेमा के मऊ भंडार आने पर आपत्ति करने लगी। लेकिन प्रभाकरण पर हेमा के मादक और मांसल शरीर का नशा छाया हुआ था। हेमा को लेकर डॉक्टर प्रभाकरण और डॉक्टर शांति के बीच अक्सर झगड़े और हाथापाई होती थी, जिसकी आवाज़ें बंगले के बाहर तक सुनाई देती थी। सर्वेंट क्वार्टर में रहने वाले नौकर चाकर भी बंगले की कहानी खूब चटकारे लेकर सुनाते थे। यह अलग बात है कि उन सबकी सहानुभूति डॉक्टर शांति के साथ रहती थी। जैसे तैसे दिन गुजर रहे थे। एक दिन खबर आई कि डॉक्टर शांति का ट्रांसफ़र खेतड़ी कॉपर प्रोजेक्ट में हो गया है। चूँकि कॉलोनी छोटी थी, इसलिए इस बात को फैलने में देर नहीं लगी। महीने भर के अंदर ही डॉक्टर शांति अपने दोनों बच्चों के साथ खेतड़ी चली गई। वहाँ वह वहाँ पर वर्क्स हॉस्पिटल ज्वाइन कर लिया। इसके पीछे डॉक्टर पुरुष पुरुकायस्थ का हाथ था। दरअसल ऐसा कर उन्होंने अपनी मानवता का भरपूर परिचय दिया था। लेकिन डॉक्टर शांति के जाने के बाद प्रभाकरण ने अपनी डॉ अपनी पत्नी के डॉक्टर पुरुष पुरुकायस्थ के साथ झूठे अवैध संबंध की कहानी सुनाने शुरू कर दी, जबकि पत्नी और बच्चों के जाने के बाद वह खुद और भी ज़्यादा धूर्त हो गया था। अब उसे कोई रोकने टोकने वाला नहीं था। हेमा का टाटा अस्पताल से मऊ भंडार आना जाना पूर्वतर चलता रहा। हेमा के ट्रांसफ़र मऊ भंडार वर्क्स हॉस्पिटल में हो जाए, इसके लिए प्रभाकरण कलकत्ता ऑफिस में इस तरह से जुगाड़ बैठा रहा था। इसलिए वह हेमा इसलिए अब हेमा ज़्यादा दिन मऊ भंडार में ही रहा करती थी। शांति के चले जाने के बाद प्रभाकरण और हेमा ने निर्लजता की सारी सीमाओं को पार कर दिया था। टाटा अस्पताल का हॉस्टल छोड़कर वह मऊ भंडार में ही रहने लगी थी। ड्यूटी के लिए अब वह मऊ भंडार से ही हॉस्पिटल की एंबुलेंस से टाटा नगर आना जाना करने लगी। डॉक्टर शांति के जाने, हेमा और प्रभाकरण के साथ साथ रहने की बातें धीरे धीरे पुरानी पड़ने लगी थीं। प्रभाकरण और हेमा जल्दी ही केरल में शादी करेंगे। इसके लिए प्रभाकरण ने शांति को तलाक का नोटिस भेजा। जैसी बातें लोगों को अक्सर सुनने को मिलती रहती, लेकिन कॉलोनी वालों को यह सब सुनने सुनने जानने में अब कोई दिलचस्पी नहीं थी। इसी बीच अफवाह फैली कि डॉक्टर प्रभाकरण की नज़र डॉक्टर शांति की जगह पर आई डॉक्टर मधु करकेट्टा पर है। उसे रिझाने के लिए वह उसके आगे पीछे घूम रहा है। प्रभाकरण संथाली सौंदर्य डॉक्टर मधु करकेट्टा का उपासक बन गया है। यह जानकारी मिलते ही हेमा किसी घायल नागिन की तरफ़ फुफकार उठी। आए दिन दोनों के चीखने चिल्लाने की आवाज़ें हॉस्पिटल परिसर में गूंजने लगी। ऐसी बातों को फैलाने में सर्वेंट क्वार्टर में रहने वाले ही हवा देते थे। मऊ भंडार हॉस्पिटल में हेमा की नियुक्ति होना निश्चित हो गया था कि अचानक हेमा केरल चली गई। उसे केरल के किसी हॉस्पिटल में अच्छी नौकरी मिल गई थी। यह बात प्रभाकरण ने लोगों को खुद बताई थी। हेमा के जाने के ठीक एक महीने के बाद उसके पिता और भाई उसे सुझा बुझाकर केरल ले जाने के लिए मऊ भंडार आए, लेकिन हेमा वहाँ नहीं थी। जब प्रभाकरण ने उन्हें बताया कि हेमा एक महीने पहले ही वहाँ से चली गई है तो उन्हें आश्चर्य हुआ। हेमा केरल पहुँची ही नहीं थी। वहाँ उसे कोई नौकरी मिलने वगैरह की कोई बात भी उनके सामने नहीं आई थी। उसने केरल आने की खबर भी नहीं दी थी। सोचने वाली बात यह थी कि हेमा केरल नहीं गई तो कहाँ गई? अगर प्रभाकरण ने उसे केरल जाने वाली ट्रेन में बैठाया तो फिर वह रास्ते में गायब कैसे हो गई? जैसे कितने ही सवाल मुँह बाए खड़े थे। प्रभाकरण की झूठी सच्ची बातों ने उसे शक के घेरे में डाल दिया था। फिर भी उन दो, उन दोनों ने दो दिनों तक हॉस्पिटल के डॉक्टर, नर्स से लेकर सारे कर्मचारियों से हेमा के बारे में पूछताछ की, लेकिन सबका एक ही जवाब था कि पिछले एक महीने से उसे किसी ने नहीं देखा। हर ओर से निराश होकर वे दोनों टाटा मेन हॉस्पिटल जमशेदपुर भी गए, पर हेमा का कुछ पता नहीं लग सका। वे लोग दुखी और निराश होकर घर लौट, घर तो लौट गए, लेकिन दो हफ़्ते बाद ही केरल पुलिस हेमा के लापता होने के संदर्भ में पूछताछ करने के लिए मऊ भंडार आ पहुँची। लेकिन डॉक्टर प्रभाकरण डॉक्टर करकेट्टा के साथ दीर्घा बीच गया हुआ था। जब दो दिन तक प्रभाकरण नहीं लौटा तो पुलिस टीम दीर्घा पहुँची और प्रभाकरण को ढूंढ निकाला। पूछताछ के दौरान वह एक ही बात दोहराता रहा कि हेमा को उसने केरल जाने वाली गाड़ी में चढ़ा दिया था। हेमा कहाँ गई उसे कुछ नहीं पता। निराश होकर पुलिस वापस तो लौट गई, लेकिन अभी प्रभाकरण की मुश्किलें कम नहीं हुई थी। उस साल इतनी बारिश हुई थी कि स्वर्ण रेखा नदी का उफान बहुत ही उन्मादी और भयानक हो गया था। इतना भयानक कि नदी का पानी कॉपर फैक्ट्री के गेट तक पहुँच गया था। ऐसा लग रहा था कि पूरी कॉलोनी ही जलमग्न हो जाएगी। बहुत सारे बहे हुए मृत जानवरों की लाशें बहकर आ गई थी और कॉलोनी में दुर्गंध पैदा कर रही थी। प्रभाकरण के घर से भी बहुत बदबू आ रही थी। इसी बीच केरला पुलिस सादे कपड़े में फिर से मऊ भंडारा पहुँची। उसने हॉस्पिटल में ही प्रभाकरण को जा घेरा। सबकी मौजूदगी में जब प्रभाकरण के बंगले को तलाशी के लिए खोला गया तो मारे दुर्गंध के लोगों को नाक पर रुमाल रखने पड़े। जिस कमरे से भयानक दुर्गंध आ रही थी, उसमें टीन का एक बक्सा रखा हुआ था। पानी उस बक्से में से बहकर बाहर आँगन में आकर नाली से मिल रहा था। पुलिस ने जैसे ही बक्से को खोला, वहाँ खड़े लोगों की रूह काँप उठी। बक्से में टुकड़ों में कटी हेमा की लाश नमक और एसिड में रखी हुई थी। थोड़ा हिलाते ही उसके चेहरे से मांस अलग हो गया। उस भयानक दृश्य को देखने के लिए हज़ारों की भीड़ एकत्र हो गई। सारे सबूतों के साथ पुलिस प्रभाकरण को लेकर जमशेदपुर के टाटा पुलिस स्टेशन ले गई, जहाँ उसने अपना गुनाह कबूल किया। उसने जो बताया वह क्रूरता की पराकाष्ठा तो थी ही, साथ ही मऊ भंडार वर्क्स हॉस्पिटल के मैनेजमेंट की लापरवाही का भी शर्मनाक नमूना था।
हेमा के दर्दनाक अंत की कहानी सुनकर सभी हतप्रभ रह गए। प्रभाकरण से हेमा गर्भवती हो गई थी। वह प्रभाकरण पर जल्द से जल्द शादी कर लेने के लिए प्रभाकरण पर दबाव डाल रही थी, जबकि उसकी बातों पर गौर करने के बजाय प्रभाकरण डॉक्टर करकेट्टा के साथ रंगरेलियाँ मना रहा था। एक दिन हेमा टाटा हॉस्पिटल से जल्द ही घर लौट आई। घर में प्रभाकरण के साथ डॉक्टर करकेट्टा को देख कर वह बहुत क्रोध में चिल्लाने लगी। उसने डॉक्टर करकेट्टा को धक्का देते हुए गेट से बाहर कर दिया और प्रभाकरण को खुले शब्दों में चेतावनी दी, मुझे शांति मत समझना, जो तुम्हारी रंगरेलियों की वजह से बुझदिल की तरह मुँह छिपाकर कहीं चली जाऊँगी। केरल से माँ और नानी को बुलाकर पूरे मऊ भंडार के लोगों के सामने तुम्हारी उस अय्यासी के परिणाम के बारे में बताऊँगी जो मेरे पेट में पल रहा है। वैसे तुम्हारी रंगीन मिजाजी की बात सभी जानते हैं। उस चुड़ैल डॉक्टरनी का तो मैं गला दबाकर खून पी जाऊँगी। तुमने जल्द से जल्द शादी नहीं की तो मैं पुलिस के पास जाकर तुम्हारी करतूत के बारे में बताऊँगी। उस वक्त उसकी चीखें बाहर तक सुनाई पड़ रही थीं। हेमा की धमकियों से प्रभाकरण को बहुत ही गुस्सा आया। फिर भी उसने सॉरी कहते हुए हेमा से क्षमा मांग ली और जल्द ही शादी करने की बात कहकर उसे आश्वस्त कर दिया। इस घटना के दो हफ़्ते बाद ही एक रात उसने हेमा को कोल्ड ड्रिंक में नींद की दवा डालकर पिला दी और उसी रात उसने गला दबाकर उसकी हत्या कर दी। प्रभाकरण के अमानवीय कृत्य का अंत यहीं तक नहीं हुआ। उसने ऑपरेशन थिएटर से तेज धार वाले औज़ार लाकर हेमा की लाश के टुकड़े किए और एक बड़े बक्से में रखकर नमक और एसिड डाल दिया। इस काम में डॉक्टर करकेट्टा ने उसका साथ दिया। प्रभाकरण अगर चाहता तो हेमा की लाश के टुकड़ों को आ, हेमा की लाश के टुकड़ों को वह स्वर्ण नदी के पानी में फेंक सकता था, जो उसके बंगले के सौ कदम दूरी पर ही था। लेकिन घर में इतने दुस्साहसी काम को अंजाम देने के, देने वाला प्रभाकरण ऐसा करने की हिम्मत नहीं जुटा सका। पहाड़ी नदी की उफनती धारा में हाथियों तक को बहा दिया था। कहते हैं कि गुनाह सिर चढ़कर बोलता है, शायद इसी डर से प्रभाकरण ऐसा नहीं कर सका या फिर उचित समय का इंतज़ार करता रहा जो कभी नहीं आया। अपने बंगले में वह यदा कदा ही जाता था, ज़्यादा समय वह हॉस्पिटल में ही गुजारता था।
वहीं की कैंटीन में वह खाता पीता था। प्रभाकरण के बंगले की नाली से बदबूदार पानी निकलने पर भी कोई सोच नहीं सका कि घर के अंदर लाश के टुकड़े सड़ रहे हैं, क्योंकि ऐसी किसी को उम्मीद नहीं थी। पुलिस ने हेमा के पिता और भाई को टाटा नगर बुलवाया और पूरी घटना से अवगत कराते हुए उन्हें हेमा की लाश के टुकड़े सौंप दिए। रोते बिलखते हुए उन्होंने अपने केरल समाज के अनुसार हेमा की अंत्येष्टि टाटा नगर में ही कर दी। हेमा को रिश्तों में बेवफाई की कीमत अपनी जान देकर चुकानी पड़ी। सच ही कहते हैं, स्त्रियाँ ही स्त्रियों की दुश्मन होती हैं। शांति एवं उसके बच्चों का अधिकार छीनने की कीमत हेमा ने अपनी जान देकर चुकाई। जहाँ मर्द अय्यासी ढकी छिपी रह जाती है, वहीं स्त्री की कोख उसके गुनाह के सारे पर्दे उठा देती है। यही सबसे बड़ा अंतर है स्त्री पुरुष के दुष्कर्म करने में। पुलिस कस्टडी में प्रभाकरण को केरल ले जाया गया। वहाँ उसे उम्र कैद की सजा सुनाई गई। डॉक्टर करकेट्टा और डॉक्टर को डॉक्टर पुरुकायस्थ ने पुरुकायस्थ और हॉस्पिटल मैनेजमेंट ने किसी तरह पैरवी करके बचा लिया था।